खम्मा गणी मित्रों, we are MSB technical और आज इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आपका बजट पच्चीस हजार रुपए है तो ये दो फोन जो आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं और दोनों ही फोन का डिटेल कंपैरिजन वीडियो करेंगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिलता है Redmi Note 13 Pro versus Nothing Phone 1। तो दोनों में से कौन सा फोन आपको पच्चीस हजार से नीचे बाय करना चाहिए, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो भाई सबसे पहले प्राइस और वेरिएंट की बात करते हैं तो आप डिस्प्ले पे देख सकते हो दोनों ही फोन आपको छब्बीस और अट्ठाईस हजार में देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर सेल के ऊपर लेते हो तो आपको डेफिनेटली सेम प्राइस में देखने को मिल जाएंगे। चौबीस हजार में आपको Redmi भी देखने को मिलेगा और चौबीस हजार में आपको नथिंग भी देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर मैं दोनों फोन्स की डिस्प्ले की बात करूं तो भाई काफी डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो बड़े साइज का Redmi 6.67 इंच 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ में और उसी के साथ में 120 हर्ट्ज की एक प्रो एमोलेड डिस्प्ले देता है काफी सही ब्राइटनेस के साथ में। वहीं जो आपको जो देखने को मिलता है नथिंग, वो आपको 6.55 इंच का एक कॉम्पैक्ट फोन है बॉक्सी डिजाइन के साथ में, 120 हर्ट्ज की फुल एच डी प्लस एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो डिस्प्ले जो प्रो एमोलेड सुपर एमोलेड है इसमें भाई कोई भी फर्क नहीं है, लेकिन जो रेजुलेशन है एक है फुल एच डी और एक है 1.5 के यानी full H D plus plus का। तो उस हिसाब से अगर थोड़ी सी बेटर कहूँ तो Redmi की डिस्प्ले बेटर है। नेक्स्ट भाई बात करते हैं दोनों ही फोन्स के कैमरास की। तो यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़े नंबर्स आपको Redmi में देखने को मिलते हैं। 200 मेगापिक्सल OIS plus 8 plus 2 megapixel के सेकेंडरी कैमरा, 16 मेगापिक्सल की सेल्फी आपको Redmi देता है। वहीं जो आपको देता है नथिंग वो है 50 मेगापिक्सल IMXI 766 का OIS camera और 50 मेगापिक्सल का सैमसंग का सेंसर है, अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिल जाता है और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे अगर 50 मेगापिक्सल और 200 मेगापिक्सल 200 मेगापिक्सल कंपेयर करें तो भाई चार गुना फर्क आ जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप photo, video, EIS, OIS, features हर चीज देखते हो तो वहां पे आपको जो नथिंग के कैमराज है वो बेटर मिलेंगे। और भाई अल्ट्रा वाइड भी तो 50 मेगापिक्सल का है, तो डेफिनेटली अगर आपको एक दी बेस्ट कैमरा फोन चाहिए ना पच्चीस हजार से नीचे तो Nothing Phone 1 के कैमराज काफी बेटर है। नेक्स्ट अगर मैं दोनों फोन्स के बैटरी और फास्ट चार्जिंग की बात करूं तो यहाँ पे आपको 5100 mAh की बैटरी और 67 वोट की फास्ट चार्जिंग Redmi में और 4500 mAh की बैटरी और 33 वोट की फास्ट चार्जिंग आपको नथिंग में देखने को मिलती है। बट आपको Redmi इनबॉक्स चार्जर देता है, लेकिन नथिंग में आपको चार्जर नहीं मिलता, वो आपको अलग से बाय करना पड़ेगा। ऑलराइट भाई एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन है उसको भाई आज क्लियर करते हैं। एक स्नैपड्रैगन का 7s Gen 2 processor देखने को मिलता है और एक स्नैपड्रैगन का 778G plus processor देखने को मिलता है। तो दोनों में से कौन सा ज्यादा पावरफुल है और कौन सा फोन आपको बाय करना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पे Redmi की बात करूँ तो 7s Gen 2 है, उसी के साथ बस 5G बैंड्स और ये आपको 6 लाख के अंदर स्कोर देता है। लेकिन नथिंग में आपको 778G plus उसी के साथ में 12 5G bands और ये आपको 5,70,000 के करीब एंजू स्कोर देखने को मिल जाते हैं। तो भाई ऑलमोस्ट दोनों ही जो प्रोसेसर है वो आपको इक्वल देखने को मिलते हैं। अगर आप ये 7s Gen 2 नाम सुन के अगर मान रहे हो कि जो Poco 5 में F5 में जो आपको मिला था 7 प्लस Gen 2 उतना ज़्यादा पावरफुल है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
दोनों में आपको इक्वल परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। दोनों में अगर आप गेमिंग करो तो भाई आपको दोनों में ही ऑलमोस्ट सेम गेमिंग देखने को मिलेगी और भाई अगर वीडियो रेंडरिंग भी करते हो तो दोनों में आपको सेम परफॉर्मेंस मिलेगी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं दोनों ही फोन्स के अदर फीचर्स की, तो यहाँ पे दोनों ही फोन्स में आपको दो नैनो सिम लगाने का स्लॉट देखने को मिलता है। मेमोरी कार्ड आप दोनों ही फोन में नहीं लगा सकते। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। रेडमी में आपको चार्जर मिलता है और नथिंग में आपको चार्जर नहीं मिलता। लेकिन उसी के साथ में दो प्लस पॉइंट जो आपको नथिंग में मिलते हैं वो आपको रेडमी में नहीं मिलते। 15 वॉट की वायरलेस चार्जिंग और 5 वॉट की रिवर्स वायरलेस चार्जिंग जो आपको नथिंग देता है, लेकिन वीवो यहाँ पे ये रेडमी बिल्कुल भी नहीं देता। तो वहां पे डेफिनेटली कह सकता हूँ कि यहाँ पे आपको काफी सही फीचर देखने को मिलते हैं नथिंग में। ऑलराइट भाई, अब बात करते हैं कि आपको कौन सा फोन लेना चाहिए पच्चीस हजार के नीचे। तो अगर आप ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे अगर आपको डिस्प्ले को छोड़ के अगर कोई भी चीज देखते हो तो यहाँ पे आपको काफी सही कैमराज नथिंग में देखने को मिलते हैं, आपको wireless charging, reverse wireless charging देखने को मिलती है, नथिंग का एक बॉक्सी लुक और ग्लिफ लाइटिंग देखने को मिलता है, उसी के साथ में प्रीमियम फ्लैगशिप कैमराज देखने को मिलते हैं और प्रोसेसर में भाई ऑलमोस्ट इक्वल देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली अगर आपका बजट है चौबीस हजार से या फिर पच्चीस हजार तो Nothing Phone 1 भाई Redmi Note 13 Pro से बेटर है। तो भाई इतना ही था इस वीडियो में। I hope कि आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जय हिंद, वंदे मातरम।